हे दोस्तो, काजल अगरवाल एक भारती फिल्म अबनेत्री हैं जो ज़्यादातर तेलगू फिल्मों में कारे करती हैं ये तमिल और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं हाला कि इन्होंने अपने अबने की सुरुआत हिंदी फिल्म क्यों हो गया ना से सुरू की जिसमें इन्होंने अमिताब बच्चन, एस्वरेराय और विवेक ओबरोय के साथ काम किया इसके बाद से ये तेलगू फिल्मों में काम करने लगी काजल अगरवाल का जन्म 19 जून 1985 में मुंबई में हुआ इनके पिता विनय अगरवाल एक उदमी है और माता सुमन अगरवाल एक हलवाई काजल की एक छोटी बहन निशा अगरवाल है जो की अबनेत्री है और कुछ तेलगू और तमिल फिल्मों में काम कर रही है काजल ने अपनी सुरुवातिय सिख्छा सेंट एनी हाई स्कूल मुंबई से की और इसके बाद उन्होंने केसी कॉलेज मुंबई में अपनी ग्रेजवेर्शन मास मीडिया इस्ट्रीम में पूरी की उसके बाद उन्होंने लॉरियास के साथ जब वो कॉलेज के फाइनल एयर में थी तो मॉडलिंग में कदम रखा एक्टिंग से पहले वो ब्रांड मैनेजमेंट में एम्बिय करना चाहती थी काजल अग्रवाल ने अपने एक्टिंग करियर की सुरुवाद बॉलिवूड के एक फिल्म क्यों हो गया ना से सन 2004 में की इसके बाद 2007 में इन्होंने एक तेलगू फिल्म तेजा में काम किया पर वो फिल्म जादा नहीं चली लेकिन अगले ही साथ 2008 में इन्होंने चंदा मामा नाम की एक तमिल फिल्म में काम किया जो की बॉक्स ओफिस पर तो सफल रही थी साथ ही साथ उनके आलोजकों ने भी फिल्म में उनके काम की सराहना की इसके बाद काजल ने एक दो और फिल्मों में काम किया लेकिन कम समय का रोल होने की वज़ से फिल्मे सफल होने के बाद भी काजल को इसका फायदा नहीं हुआ इसके बाद 2009 में काजल की मकदीरा नाम की फिल्म ने South Film Industry के कई फिल्मों को कमाई के मामले में पीछे छोड़ दिया और जिसकी वज़े से काजल के केरियर का ग्राफ भी काफी तेजी से उपर आने लगा और उनकी गिंती मुख्य कलाकारों में होने लगी काजल ने अब तक खुल 49 फिल्मों में काम किया है जिसमें से साथ बार उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस इन तेलगू के लिए नॉमिनेट किया गया और दो बार उन्हें ये अवर्ड मिला एक बार काजल ने FHM मेकजीन के लिए फोटो सुट करवाया लेकिन बाद में मेकजीन ने काजल की टॉप प्लेस फोटो को अपने कवर पेश पर छापी जिसके लिए काफी विवाद हुआ क्योंकि काजल के नुसार उन्होंने ऐसी कोई फोटो को सूट के लिए दिया ही नहीं और उनकी फोटो के साथ छेड़चाड की गई है वीडियो को जरूर लाइक करें और इसी तरह की और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद